हाजर हां दोस्तों, तो अडिस अन्मुक, परसिद कहाणी कार, सुखजीत हो रांदी लिखी होई एक कहाणी है, डंग. ओ लगातार हाथ तो रहा सी, होन तक उसने तेन वारी हत्थानू साबढ़ा के, चंगी तरह तो ओके पूझ लिया सी, पर अजेवी ओदा मन ने सी मानदा के हाथ साफ हो गयने, ओदा मुँ वट्या होया थे गुस्से नल पर या होया सी, फेरो आपपे बुलबडाया, कुझ न लगा मेरे हत्थानू, एमें वे मा, ओ बाथरूम चो तोरनी लगा सी, के बारों कमरे चो अवाज आई, चा ठंडी हो रही है, ए दिलजीत सी, जिसनू होन उसने दिलजीत आखना शुरू कर देता सी, अवाज सुनके ओ तोरन्दी था, थाएं रुक गया, एक पल सारा कुझ सुपना जिया लगा, के ओधे कमरे वेच दिलजीत आई होई है, जेसनू ओ पिछले चे मी न्यातों, ओधिया लत्नाच हरकत होई, ते एक विचार मान्चों ते जीना लंगया, के ओ पाजिके दिलजीत नू कलावे वेच लैलवे, पर कुझ जाद आउन ते, ओधा मों इस शेयर च बदली होई नू छे मीन ने होगय सन, दाफ्तर च ओध्यां ही दलजीत ओधे अंदर के ते डूंगी लैगी सी, ए दलजीत दी सादगी सी, जाँ ओधे वांगूं ही बहता चोपरेन दी आदत, पर कुलबीरतों कदे भी दलजीत नू अपने मान्दी हालत ना कै ह हुई, एक ता ओधा अपना सुबा असंगाऊ सी, दूज्या ओधलजीत बारे दाफ्तरों सुणियां गल्ना नाल डर गया सी, दाफ्तर बिच शांता भी सी, जिस नाल सारे हा सवी लैंदे अते मकौल भी कर लैंदे सन, शांता सेज जी किसे नाल चा पीना कबूल कर लैंदी ते किसे बलों खाने दा सद्धावी, पर कुल्बीर ने कदे शांता नाल हा सा मकौल नहीं किता सी, जदों कदे स्टाफ खुशी मिनार्या हुंदा, चा पीती जा रहे हुंदी, तक कुल्बीर अते दलजीती हुंदे, जो चोप रेंदे, ते बाकिया नाल हा से मकौल वेच शामल ना हुंदे, साथी शेड़ दे भी उनू, तू व्याया होया ता नहीं कुल्बीर, फिर भी ना चोप, वो सिर्फ मुस्क्राच अटदा, उनू लगदा कि सारयां तो वक्ष, ओदी ते दलजीत दी एक सांज है, चोप दी, साधगी दी, एसे सांज करके एक दिन किसे क शाम करके उसने दिलजीत नू बलाया, तद दलजीत ही था ओधे मुष दिलजीत निकल गया, दलजीत ने ओधेवाल वालवेख्या, ते साक्ती नाल बोली, मेरा ना दलजीत है मिस्टर सेंग, दिलजीत नहीं, कुल्बीर दे पैरांहेट हो मिट्टी निकल गया, ओपानी- लगा, कब्राट विच पेपर वेट उधी हत्थो निकल गया, ते फर्ष ते रड़दा होया जला गया, चौक के सार्या ने उधी वल वेख्या, दलजीत उसनों कूर रही सी, कुलबीर दा उत्रया मूँ वेख के अचानक दा हासा निकल गया, बाकी सारे भी हसन लगे, कुलब प्रेहोय ने उसने नहीं वेख्या, के चपडासी पेपर वेट चुक कनले चुक या होया सी, कुलबीर दी उंगली चपडासी दी आखच जा बजी, चपडासी क्रा उठया, दाफ्तर च हास्यांदा पुचा आडा गया, कुलबीर दा बुरा हाल सी, उध दाफ्तरों पाज जाना चौंदा सी, के कहें उधे कन्ना वेच गूँज रहे सन, अचानक उधी सेमी जई नजर दलजीत नाण मिली, उचोप खडी सी, दलजीत दिया नजरा मेच उसने आपने ले हम दर्दी मैसूस कीती, उचेती शेती शेती कंटीन वाल तोर्पया, पसीना पसीना होया, उ किन्नाई पाणी पी गया, सुनो, दलजीत उधे सिरते खडी सी, ओ उमई कबराया होया, खड़ा हो गया, नीमी पाके, तुसी मिन्नों दलजीत कह सकते हो, आह के काली नाल चली गई सी हो, ओ बेज की नीच डौर पार्जया खड़ा रहा सी, उस रात कमरेच आके उसने खत ल मोदत करके गलती लई माफी मंगी सी उसने, लिखिया सी कि ओदे दिलविच दिलजीत लई कोई माडी पावना नहीं, दूजे देन दाफ्तर्च ओनू लेके फिर हा सापिया रहा सी, पर दिलजीत नू वेहके उसने तसल्ली दा साल रहा सी, फिर वी खत देन दा उदा हीया सार्या ने दिलजीत दी एक होर कट ना वी उसनू सुनाई सी, जिसनू सुनके ओ आप वी किन्नाई चरहा स्दार्या सी, गल्लियां होई सी कि एक दिन बैठे बैठे चावला सावने दिलजीत नू आख मार दिती, सारे हैरान कि दिलजीत नू की होया, पर ओ सीट चड के हाथ ते हाथ मार के चावलेवल वेख वेख के हसी जावे, सारे खड़े हो गय सन, चावला गोम सुम पसीना पसीना, शान्ता ने अगे होके दिलजीत नू पुछया के गल्त दस, तो उसने हस्दी हुईने साल एले के क्या के चावला जी नू एवी नहीं पता के केडी अख मारी फिर चावलेवल वेख के अखन लगी चावला जी सजी नहीं, खबी अख मारी दियै, हाँ हाँ खबी, खबी अख मारो, ट्राइ करो, सारे हासा पैगिया पर चावला सजी अख चप की जावे, ते झावला खऴणा हखडा के आखे, मैं आखनी मारी भेंजी, मेरी ते आधते, ते ओधों तों चावलेनू सची मुच्ची ही सजी अख चप करण दी आदत पैगी सी। चा ता बिल्कुल ठंडी होगे मिस्टर सेंग। उत्रब क्या। उसनू हैरानी होई पिछले किन्ने चर्तों ओ हथानू रगडी जा रहा सी। उसने ठंडा सा परिया। तौलिये नाल हाथ पोंज के उचेती ही बहार आ गया। दिल्जीत हैरानी नाल ओधेवल वेख रही सी। ओवी अखां पाड़ पाड़ के ओधेवल वेखन लगा। गर्म कर ले आमा। आख दी ओप्यालिया चुकन लगी। कुलूबीर दा ते आन चावल चले गया। चा ते आई मलाई वेख के उनू बड़ी केर्णाई। ओदा मन नफरत नाल पार गया। ओप्बू खो बैठा। चप्टिया। चा दे दोमे कप कंधते मारे ते दफा हो जा। ओँ होंकन लग पया। दलजीत अवाक ही उदे मूँवल वेख रही सी। ओँ शब्दानू चब्दा हुया बोलिया। तू दलजीत ने दलजीत है। उसने दल ते खासा ही जोर दिता। दलजीत यहां सी जिमें किसे ने उदा खून ने चोड़ लिया कुलबीर दे चेरे ते ओड कांदी नफरत ची। उसने परस चुक्या बड़ी केर नानाल दलजीत वाल सोट दियां चीक्या। गेट आउट। दलजीत बिना कुझ समझे बिना कुझ कहे तों डरी सेमी जै ते रोण हाकी जै बाहर चली गे। ते गुसे नाल उदा चेरा होरी तरह दा हो गया। ओ बाथरूम बन पजिया फिर परताया। कोड़ा को टपर नवांगों तूटियां प्यालियां चुक्यां उसने कमरा साफ कीता ते तूटिते हाथ तों लगा। गुसे ची उनु जाद आया के अज किसे गल्लों सर ने दिलजीतनू कूर्या सी। उस सीटते बैठी होके पर रही सी। सर नु गुसेच वेह के नेमिया पाके सारे कम कर रहे सन। दिलजीत दी हालत कुलवीर तों देखी ने सी जन्दी। छुट्टी विल्ले उसने होसले नार पुच्छी लिया सी। की हो गया सी जी। उस दिन तो बाद उसने कदे ना नहीं सी लियाओ दा। ओधे पुच्छन दी देड़ सी के दिलजीत फुट-फुट के रोप ही। शान्ता ने दिलजीतनू कलावेच लै लिया। गल कुई खास नहीं सी। दिलजीत भी नॉर्मल हो गई सी। सारे तोर पेसन तब पता नी के में कुलफीर कोड़ों दिलजीतनू कैह हो गया। चलो किते चाप इनने है। दिलजीतने एक पल सोचिया सी ते बोली सी कितेने कर चल देया। पर तुर्द्या तुर्द्या चाँ परग्राम दिलजीत दे करतो बदल के कुलबीर दे कमरेदा बन गया कुलबीर उट दा प्या सी जदों दिलजीत ने परस रख दिया कर दिया बंगूं किया चा अ मैं बनाओंगी तव दी खुशी सिखरा शोन लगी सी अचानक उसनों पंद्रा दन पहला लेखिया खात जाद आगया सी उसने सोचया कि दिलजीत दे बात्रूम चो मोडनतों पहला उसने पर्स वेच ओ खात राख देवे जाद उसने पर्स दी जप खिची तब पर्स अंदर नजर पेंदियाई ओ एयों बड़किया सी जिमें बिच्चू ने डांग मारया हुबे होसला करके उसने डब्बी बार खिच लेई डब्बी उतले शब्द हथोडे भांग उदे दमाग ते बजजे गर्ब रुकू समगरी बात्रूम दा दर्वाजा खड़किया सी कबरा आये होए तो डब्बी पर्स वेच ना पा हुई हाथ जेब बिच चला गया सी दिलजी दे और तो पहला ओ उत्थों हट गया ते पासावट बात्रूम चे जाबड़या सी गौर्णाड फिर डब्बी वेखी फिर जिमें बिच्छू ने डंग मारया होवे डब्बी उसने बगा के नाली ची सुटी ते रगड रगड के ओ हाथ तों लग पया सी बजारू ओरत ओ बुडबडा रहा सी हाथ पोंच के ओ बात्रूम चों बाहर आ गया कमरेच आ के कुर्सी ते डिग पया सा सतहीन जिया फिर उठिया जंद्रा मार के बाहर निकल गया सी रात शायद बहुत पय गया सी हो उन्हों कोई पता नी सी के कमरेच कदों ते के में आया सेर्विच तेज दर्द सी ते स्रीर सारा टोट रहा सी ओ उठन बारे सोची रहा सी के द्रवाजा खड किया मकान मालक सी असी इज़दार लोगा मिस्टर सिंग माफ करना राती तुसी जी काल ही उसने इन नहीं किहा दाफतर जाणनों उखकाई दिलनी सी करदा होँदा पर किसेनू कमरा लबन लए ज़ी केना सी ते नाले नाले ओदे सेर नो गुभार जया जड़या दस दया सारे दाफतर चुस देवी वारे उसने सोचया ते त्यार होके ओदाफतर नो चल पया ओदाफतर पहुंचया ते जिमे सारे ओनों युडीक दे हून मुबारका गुरू तूता जार शोपया रुस्तम निकलें कमाल करती जार ओ चूठा चूठा हसरे हासी दलजीत नहीं देश दी किते वर्मे ने एदर उदर वेख किते आ सारे यां मैच दी जिमें उनू कुछिया होगे पर जवाव दिता कपूर ने सारा मामला फेट होगया लगदै ताईं दलजीत ने लंबी छुटी लई अरजी पे जीए कुलभीर चुप खड़ा सी चावला सजी अख चपक दा हैरानी नाड उदेवल वेख रहा सी वर्मा बोलिया उन तैं मंतर की मार्या गुरू उने ताज तक कुलभीर दा मुँ वट्या गया उदे चत्य चाया के पांड़ा पांदेवे सारा तादी शान्ता आगी उसने पुछया कुलभीर दलजीत ने आई मैंनू की पता है उदा कुलभीर नू कुसा आगया उनू लगा जिमें सारे उदा मुखौल उड़ा रहे हून शान्ता उलजी जई फेर बोल्ली सी दरसल कल साड़े पर्स बदल गये गलती नाड की जिमें बिच्चू ने डंग मारया होवे कुलभीर तडफया सी ते डिगण तो बचन लई उसने कांददा सहारा लेलिया सी शुक्रिया दूस्ट